जै जी नेंद्र बच्चों, एक बात बताओ, आपको जू, एक्वेरियम देखके कैसा फील होता है? हम यही सोचते हैं आ वाव, देखो यहां तो बहुत सारे आनिमल्स हैं, देखो तो कितने सुन्दर सुन्दर बर्द्स हैं, कितना बड़ा एलिफेंट है, कितना पावर्फुल टाइगर है, और अरे यह देखो सी होर्स कैसे स्विम कर रहा है? बाट, डिद यू एवर नोटिस कि वो एनिमल्स केज की बार्खस के अंदर से आपको देखते रहते हैं? और ऐसा लगता है कभी-कभी, as if they are trying to say something. हम, हमें तो पता नहीं चलता कि वो हैपी हैं या सैड हैं इस जू में उस केज के अंदर, because they can't speak. लेकिन तिर्थंकर नेमिनाद भगवान के साथ एक ऐसा ही इंसिडेंट हुआ था, that changed his life forever. आज हम आपको उसी इंसिडेंट के बारे में बताएंगे. तो तिर्थंकर नेमिनाद समुद्र के बीच में बनी हुए एक बहुत सुन्दर सिटी में रहते थे, जिसका नाम था द्वारी का नगरी. That city is also famous because of his cousin brother श्री कृष्ण. जब नेमिनाद थोड़े बड़े हुए, यंग हुए, तो उनकी शादी जूनागर के राजा, उग्रसेन की बहुत beautiful daughter, राजुल मती से fix हो गई. नेमि कुमार और राजुल की शादी की news सब तरफ से खुशियां खुशियां लेकर आई. आपको तो पता है ना, तिर्थंकर भगवान की लाइफ के हर इवेंट को celebrate किया जाता है और सब बहुत खुश होते हैं. So, people were dancing and singing songs, hearing about the news of their wedding. नेमि कुमार और प्रिंसेस राजुल की शादी के लिए पूरी जुनागर नगरी को बहुत ही सुन्दर सजाया गया था. The whole atmosphere was filled with music, joy, happiness, चारों और से ढोल नगारे बज रहे थे. नेमि कुमार की बारात, उनका पूरा wedding procession पूरे गाजे बाजे के साथ जुनागर जा रहा था. थोड़ी ही दूर गए थे कि नेमि कुमार ने पता है क्या दिखा. उन्होंने देखा कि बहुत सारे animals को एक बड़े से farm में बंद करके रखा गया है. वही नहीं, all the animals were very scared and they were running here and there because they were hungry and they were thirsty. तो नेमि कुमार को लगा कि ये सब animals बंद हैं, उसी दुख से वो परिशान हैं क्योंकि कुछ आनिमल की आईज में तो आसू भी थे. उन सब को थेक कर नेमि कुमार गट वेरी चंसर्ट. He got down from his chariot, he stopped his wedding procession and उस उन्होंने उस farm के गार्ड से पूचा कि अरे, इस happy occasion पर इन आनिमल के रोने की आवाज हैं कैसी? Why are you holding these animals hostage here? इनको यहां बंद करके क्यों रखा गया है? तब वहां के गार्ड ने कहा, Sorry, but we have kept these animals so that we can kill them and make food for your wedding. And they told him that these animals will be killed for the marriage feast. यह सुनकर नीमी कुमार जी तो shocked हो गई. वो सोचने लगे कि यह animals जंगल में रहकर सिरफ खास foods खाते हैं, किसी को तंग भी नहीं करते, दुख भी नहीं देते, फिर भी selfish लोग इनको नहीं छोड़ते. यह सुनते ही नीमी कुमार ने सोचा, ओ, इतने सारे जीवों की life, मेरी wedding के कारण जाएगी, नहीं नहीं नहीं, ऐसा बिलकुल नहीं होगा. यह तो बहुत गलत है, हाए यह बिचारे जीव, यह तो कुछ बोल भी नहीं सकते, इन innocent animals को मार कर खाने से किसको खुशी मिलेगी? यह सब सोचते सोचते, his heart was filled with sympathy and compassion for animals. And do you know what he decided? He decided कि उनको यह शादी ही नहीं करनी, जिसके कारण इतने सारे animals को दुख पहुँचे. और वो बोले, ऐसी शादी किस काम की? जहां इतने सारे innocent जीवों को hurt किया जा रहा हो? और उन्हें सभी worldly things से, attachment से वेराग्य हो गया. उन्होंने मुनी दीक्षा ही ले ली. नेमी कुमार के वेराग्य को देखकर, शादी में आये हुए one thousand kings, एक हजार राजाओं ने भी नेमी कुमार के साथ मुनी दीक्षा ले ली. और पता है बच्चों, ये प्राणियों को hurt करने वाले incidents का तो बस एक illusion था, जो इसलिए रचा गया था कि नेमी नाथ को वेराग्य हो जाए. उधर, प्रिंसेस राजुल, जिनके साथ नेमी कुमार की शादी होने वाले थी, जैसे ही उनको पता चला कि नेमी कुमार को वेराग्य हो गया है, तो उनको कैसा लगा? She became very sad, very anxious and very, very, very serious. love the scripture IRA मेरो सुहाग बिघाड़ गयो री तोरन से मुख मोड लियो है तोरन से मुख मोड लियो है सुन पश्वन के लकार गयोरी मुनी महराज ने उनको संबोधन दिया उनको गाइब किया उनके उपदेश से राजुलमती को भी फैरागे हो गया और उन्होंने भी आरिका दीक्षा ले ली She also decided कि जिस तरह नीमी कुमार ने अपनी लाइफ की कल्यान के लिए मोक्ष के लिए मुनी दीक्षा ली है उसी तरह मैं भी आरिका बन कर अपना कल्यान करूंगी और वो सब कुछ छोड़कर प्रिंसेस राजुल बहुत सारी राजकुमार्यों के साथ आरिका बन ले देखा कितने काइंट थे नेमिनाद भगवान और कितनी डिवोटिड थी राजुल चलो हम सब भी प्रॉमिस करते हैं कि हम भी भगवान नेमिनाद की तरह जीवों की रक्षा करेंगे और सभी आनिमल्स के लिए कमपैशन रखेंगे रखेंगे ना जेजिनेंद्र